नमस्कार दोस्तों आप सबका स्वागत है मेरी यूटूब चैनल गुरू जी आयरुवेदा में आज इस वीडियो के मध्धन से मैं बात करूँगा जिन महिलाओं की ब्रेस्ट में धीलापन हो जाता है जिन महिलाओं की ब्रेस्ट एकदम धीली पड़ जाती है और अनेक तरह के उपचार लेने के बाद या अनेक तरह के मसाज ओएल्स या मेडिसेंस या किसी भी तरह की चिकित्सा लेने के बाद भी उसमें कोई फर्क महसूस नहीं कर पा रहे है तो आज इस वीडियो के माध्धन से मैं ऐसा नुष्खा बताने वाला हूँ जिस नुष्खे की मदद से जिस नुष्खे के कुछ ही दिन इस्तेमाल करने से जो शरीर के अंदर लटकन पैदा हो गई है उसमें आपको 100% रेजल्ट मिलेगा बस आपको इस वीडियो को अंतक जरूर देखना है तीन से चार मिनिट का वीडियो है इस वीडियो में जो फूर्मॉला मैं बताऊंगा उस फूर्मॉले के इस्तेमाल करने से आपकी ब्रेस्ट के अंदर जो भी दिलापन आ चुका है वो बिलकुल सही हो जाएगा और उसके बाद आपको ऐसी कोई समस्या फेस नहीं करने पुड़ेगी तो दोस्तों सबसे पहले यह जान लेते कि यह ढिलापन आने के कौन-कौन से मुख्य कारण हो सकते है सबसे पहले हार्मोन के अंदर जब कोई भी बदलाव होता है हार्मोन के अंदर जब भी चेंजिस होते है तो उसकी वज़े से breast के अंदर ढीलापन आ जाता है ladies को या pregnancy के दोरान या delivery के बाद तीन कारण ऐसे होते हैं जिनकी वज़े से महिलाओं में ये समस्या होती है और जिसकी वज़े से उनकी पूरी personality बिगड़ जाती है उनका look ही change हो जाता है तो अगर आप भी अपनी personality को अच्छा बनाना चाहते हैं और आप भी एकदम fit दिखना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को जरूर देखिए जो नुसका मैं बताने वाला हूँ उसका उप्योब करके आप अपनी problem को बिल्कुल हमेशा के लिए खतम कर सकते हैं तो दोस्तो ज्यादा से मैं नाविश्ट करते हुए मैं आपको नुसका बता देता हूँ नुसका बोच simple है घरेलू है आप उसको अपने घर पे तयार कर सकते हैं कहीं से कुछ लेके आने की जूरूरत नहीं है पांच मिनिट में आप उस नुष्क को तियार कर सकते हैं और उसको अपलाई कर सकते हैं कुछ दिन इस्तेमाल करने से ही आपको बहुत बहुत बहुतर रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएगा और अगर एक से डेड़ महिने तक आप इसका निरंतर इस्तेमाल करेंगे अपने यूज के इस्तेमाल के इसाफ से आप मेथी दाना ले ले मेथी दाने को मिक्सी में पीश के पाउडर बना ले पाउडर बना के किसी कांच की सिसी में भर के आप रख ले अब इसका इस्तेमाल कैसे करना है दोस्तो आधा ग्लास आपको रूम टमप्रेचर पानी का लेना है आधा ग्लास आधे ग्लास में आपको एक से डेड़ चमच पीसा हुआ मेथी दाना डालके और 15-20 मिनट के लिए उसको रख देना है 15-20 मिनिट बाद आपको उसको अच्छे से मिला लेना है मिलाने के बाद उसका गाड़ा गाड़ा पेस्ट बन के त्यार होगा उस पेस्ट को आपको अपने ब्रेस्ट के उपर अच्छे से मसाज करना है 15-20 मिनिट तक मसाज करें उसके बाद उस लेप को उपर से लगाके आप थोड़ी देर के लिए ऐसे ही छोड़ दें जब वो अच्छे से सूख जाए तो उसको हलके गुन-गुने पाने से आप वोश कर ले धोले पहली बार इस्तेमाल करने से ही आपको रिजल्ट सामने दिखेगा कुछ दिन तक निरंतर इस्तेमाल करने से आपके 50% तक प्रॉल्लम बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी और अगर एक से डेड़ महिना आप इसका नेमेत इस्तेमाल करेंगे तो आपकी ये धिलेपन की समस्था बिल्कुल हमेशा के लिए जड़ से खत्म हो जाएगी अगर आप भी ब्रेश्ट के डेलेपन की समस्था से प्रिशान है तो आप ये उसका जरूर आज माईए और आपको बहतर रिजल जरूर मिलेगा तो दोस्तो अगर आपको ये वीडियो ये जानकर ये अच्छी लगे तो आप इसको अपने फ्रेंड्स के साथ भी जरूर सेर करिएगा दोस्तो आज के लिए इतना ये वीडियो को अन तक देखने के लिए धन्यवाद